हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो UP स्कॉलर्शिप 2021 की जो है आज अंतिम तिथि है, ठीक है। आप सभी लोग बहुत ज़्यादा परेशान भी हैं कि correction date कब आएगी, जिनका रिजल्ट नहीं आया है वो छात्र क्या करें, अंतिम तिथि बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, बहुत सारे सवाल हैं आपके। और इस पर लेकर के जो है ऑफिशियल अपडेट भी मेरे पास है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि कोई भी अपडेट आती है जब बिल्कुल सही आती है तभी हम आपके पास जो है उस अपडेट को लेकर आते हैं, ऐसे नहीं अपडेट लेकर आ जाते हैं कि कोई भी मन में आया और उसके लिए वीडियो बन जाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो को। लेकिन जो भी साथी हमारे चैनल पर नए हैं उनको बस एक काम करना है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को दबा देना है, ताकि आप सभी लोगों को बिल्कुल सही तरीके से अपडेट यहां पर मिल सके बिल्कुल समय से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले तो मैं आपको यह दिखा देता हूं, छात्रवृत्ति पोर्टल पर 14 से 19 दिसंबर तक परिणाम अपलोड करें छात्र। ये आज की अपडेट है, अपडेट है, ठीक है। यानी ये आज की न्यूज़पेपर में आया था और हर लगभग हर एक न्यूज़पेपर में, फिर चाहे वो प्रयागराज संस्करण हो चाहे वो लखनऊ संस्करण हो, यानी हर जगह पर यह है। इसमें लिखा कि छात्रवृत्ति पोर्टल पर 14 से 19 दिसंबर तक परिणाम अपलोड करें छात्र। जैसा कि आप सभी को पता है, बहुत से छात्र जो बीएड वाले थे या किसी भी और कोर्स के थे, उन्होंने जो है फॉर्म को डाल दिया था और वहां पर डाल दिया था रिजल्ट येट नॉट डिक्लेयर करके, यानी कि परीक्षा फल अभी घोषित नहीं हुआ है, ठीक है, यानी रिजल्ट नॉट येट डिक्लेयर जो है आपने वहां पर एक ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा। तो अब जो है उन छात्रों को जो है चौदह से उन्नीस दिसंबर तक जो है परिणाम अपलोड करने का जो है समय मिल जाएगा। देखते हैं क्या इसमें लिखा है, बिना परीक्षा परिणाम आए छात्रवृत्ति एवं शुल्क भरपाई के लिए ऑनलाइन आवेदन करने वाले छात्रों के लिए राहत भरी खबर है। छात्र अब 14 से 19 दिसंबर तक छात्रवृत्ति के पोर्टल पर अपना रिजल्ट अपलोड कर सकेंगे। कोरोना संकट के कारण कई विश्वविद्यालयों में समय से परीक्षाएं न होने से उनके परिणाम लेट हो गए थे। कई पाठ्यक्रमों के रिजल्ट तो अभी तक नहीं आ पाए हैं। इसे देखते हुए समाज कल्याण विभाग ने मध्य नवंबर तक रिजल्ट नॉट येट डिक्लेयर्ड श्रेणी में आवेदन की विशेष सुविधा दी थी। इसके पीछे विभाग का कहना था कि बड़ी संख्या में संस्थानों का रिजल्ट घोषित नहीं हुए हैं, इसलिए नवंबर में यह सुविधा नहीं दी जा सकी। अब 14 से नवंबर दिसंबर 14 से 19 दिसंबर के बीच पोर्टल खोलने का निर्णय लिया गया है। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आज जो है लास्ट डेट है, डेट बढ़ने की संभावना जरूर है। आज न्यूज़पेपर में भी आया था, हम उसको भी अभी आगे बताएंगे क्या चीजें हैं। लेकिन जिन लोगों का अभी रिजल्ट नहीं आया और रिजल्ट ना आने की वजह से आपने जो है फॉर्म को नहीं सेलेक्ट वगैरह किया है, तो उसको करके भर दीजिएगा, ताकि हमने आपको पहले भी वीडियो बनाकर ये बताया था कि सभी लोग अपना फॉर्म भर दीजिए, भले ही रिजल्ट नहीं आया है, बाद में करेक्शन जब आएगा तो करेक्शन वगैरह हम लोग करवा लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम आगे देखते हैं, ये आज अपडेट आई थी मॉर्निंग वाले में, मैंने मॉर्निंग अपडेट में भी दिया था कि छात्रवृत्ति आवेदन का मिल सकता है मौका। यहां पर आप देख लीजिए, छात्रवृत्ति फीस भरपाई के ऑनलाइन आवेदन से वंचित छात्र छात्राओं को एक और मौका मिल सकता है। समाज कल्याण विभाग ने शासन से इसकी मंजूरी मांगी है। इजाजत मिलने पर 10 जनवरी तक, यानी कि जो समाज कल्याण विभाग ऑफिस है या जो समाज कल्याण विभाग है उसने जो है शासन से कहा है कि मुझे 10 जनवरी तक का समय और दे दीजिए, यानी कि अभी भी उम्मीद है कि डेढ़ महीने जो है आपकी डेट और एक्सटेंड की जा सकती है, लेकिन इसकी कोई श्योरिटी नहीं है। हालांकि जो है डेट बढ़ेगी क्योंकि बहुत से जो है अभी शिक्षण संस्थानों के अभी रिजल्ट वगैरह नहीं आए हैं, तो उम्मीद है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आज की न्यूज़पेपर कह रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आप इस चीज को देख सकते हो। अब हम वही बात करते हैं correction date को लेकर के। तो अभी जो है correction date को लेकर कोई भी चीजें नहीं है। जब यहां पर आपके आपके जो है कॉलेज से जब कोई भी चीज़ ट्रांस फॉरवर्ड कर दी जाएगी, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जब जाएगा तो डिस्ट्रिक्ट लेवल में जो कमियां होंगी वो आपके स्टेटस में आएगा। जब स्टेटस में आएगा कि आपके फॉर्म में गलती क्या है, उसके बाद में करेक्शन किया जाएगा। तो अभी correction date को लेकर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है। Correction date की ऑफिशियल अपडेट आते ही मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी तो जो है डेट ही चल रहा है। आज तक जो है सेकंड स्टेज वालों की आज जो है अंतिम तिथि है। अब आज के बाद जो है दो से तीन दिन चार दिन बाद हो सकता है कि आपकी correction date आ जाए, ठीक है, जो उम्मीद लगाई जा रही है। वहीं पर हम बात करते हैं जो अगली अपडेट है हम लोगों की, वो है आज को लेकर के, यानी कि अभी तक की लास्ट डेट क्या है। तो अभी तक की अगर हम लास्ट डेट बात करते हैं तो तीस तारीख है, ठीक है। बाकी कॉलेज से जो है कॉलेज में जो है आपकी सबमिट करने की जो डेट है वो दो तारीख है। तो जिन लोगों ने फॉर्म नहीं डाला है वो आज फॉर्म डाल दें, कल 24 घंटे बाद उसको लॉक करा लेंगे और कल जाकर वो लोग अपना जो है अपना कॉलेज में जमा कर देंगे, ठीक है। तो लास्ट डेट बढ़ने करना करिए, बाद में संशोधन वगैरह हो जाएगा करेक्शन में, उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। वहीं पर हम बात करते हैं आ, क्या अंतिम तिथि बढ़ेगी, तो बिल्कुल मैंने अभी आपको न्यूज ही दिखा दिया है, ये वाली न्यूज कि अभी जो है शासन ने तो भेज दिया, सॉरी समाज कल्याण विभाग ने जो है शासन को भेज दिया है कि अंतिम तिथि जो है उसको बढ़ाई जाए, क्योंकि अभी जो है बहुत सारे छात्र जो है फॉर्म को नहीं भर पाए हैं। तो बिल्कुल चांसेस हैं बढ़ने की, लेकिन मैं तो यही कहूंगा कि उसका ज़्यादा इंतजार न करिए, अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप जमा कर लीजिए। और जिनका रिजल्ट नहीं आया उनका क्या, तो मैंने तो बोल ही दिया था पहले ही कि आप लोग फॉर्म को भर दीजिए, बाद में करेक्शन कर लीजिएगा। और रिजल्ट वालों को जो है यहाँ पर आपको बताया ही गया है कि अपलोड करेंगे 14 से 19 दिसंबर के बीच में। जिन लोगों का भी सेकेंड स्टेज में जिनका भरा जाएगा, अगर फॉर्म आपका बिल्कुल सही रहेगा तो 28 दिसंबर तक आप लोगों की स्कॉलरशिप आ जाएगी, ठीक है। ये इतनी अपडेट जो है यहाँ पर मिली है। तो अगर आपको अपडेट अच्छी लगी है ना तो प्लीज़ यार मतलब लाइक कर दिया करो, ठीक है। कुछ नहीं मांग रहा हूँ, लाइक he मांग रहा हूँ, और एक शेयर कर सकते हो तो अपने कॉलेज वाले ग्रुप में शेयर कर दीजिए इसको, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।